हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका My Project HD पर। फ्रेंड्स, हमारी Blood Bank Management System की tutorial सीरीज चल रही है जिसमें हम React JS and Node JS का यूज़ करके एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं। ये हमारे प्रोजेक्ट का सेकंड फेज है। इसके फर्स्ट फेज में हमने पूरा हमारी वेबसाइट का frontend डिज़ाइन किया था। देन उसके बाद हमने हमारा सेकंड फेज स्टार्ट किया था जिसमें हम डेटाबेस की हमने टेबल्स बनाई थी, जिसमें हमारी कॉन्टैक्ट की टेबल, सर्विस की टेबल एंड आवर टीम्स की टेबल है और इनकी एपीआई भी बनाई थी। जब हम विजुअल स्टूडियो कोड पर जाते हैं तो हमने एपीआई बनाई थी और हमने हमारे प्रीवियस tutorial में एक कॉन्टैक्ट की एपीआई बनी थी जिसका यूज़ करके हम कॉन्टैक्ट टेबल में एंट्री कर रहे थे। हम जब कॉन्टैक्ट टेबल विजिट करते हैं तो देखिए यहाँ पर अभी हमारे पास तीन रिकॉर्ड है। अगर हम यहाँ से बॉडी में कुछ और चेंजेस करके एंटर करेंगे तो हमारे नए रिकॉर्ड की एंट्री हो जाएगी। जैसे हम यहाँ पर two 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 then again submit करेंगे तो हमारे डेटाबेस में एंट्री हो जाएगी। एंड यहाँ पे अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो देखिए टेबल में एंट्री हो रही है। तो हमने ये कॉन्टैक्ट की पोस्ट एपीआई बनाई थी। आज हम हमारी नेक्स्ट एपीआई बनाएंगे जो है बिकम अ डोनर, जो हमारा बिकम अ डोनर सेक्शन है। इसके ज्वाइन अस पे जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक फॉर्म होता है। इस फॉर्म पर जो भी इंफॉर्मेशन हम फिल करेंगे तो इन्फॉर्मेशन फिल करने का सबमिट करने पर हमें ये इन्फॉर्मेशन डेटाबेस में स्टोर करना है। तो इसके लिए हम एक टेबल बनाएंगे डोनर की और उसके बाद उसमें हम डेटाबेस में एंट्री करेंगे। तो हमें एक डोनर की टेबल बनानी होगी। तो आइए हमारे विजुअल स्टूडियो कोड पर सबसे पहले हम सभी फाइल्स को क्लोज कर देते हैं और कंट्रोलर बनाएंगे हम जो है हमारे बिकम अ डोनर सेक्शन के लिए। तो हम यहाँ पर डोनर के लिए कंट्रोलर बनाएंगे। तो कंट्रोल फाइल में आएंगे, यहाँ पर एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। देन ये होगी डोनर कंट्रोलर डॉट जे एस एंड इसके अंदर हम क्लास बनाएंगे। जो हमारे कंट्रोलर का नाम है वही हमारी क्लास का नाम होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्लास डोनर और इसके अंदर होगा ऐड। देन यहाँ पर हम एरो फंक्शन बना लेते हैं एंड यहाँ पर होगा हमारे पास रिक्वेस्ट देन रिस्पॉन्स और यहाँ पर हम आर ई एस डॉट जेसन करेंगे और यहाँ पर हम एक डमी जेसन रिटर्न कराएंगे टेस्टिंग पर्पस पे, स्टेटस ट्रू, देन मैसेज में हम देंगे यहाँ पर सक्सेस, सक्सेस एंड इसे हम करते हैं सेव। सेव करने के बाद हमें इसकी राउटिंग फाइल बनानी होगी। तो हम एक राउटिंग फाइल बनाएंगे। तो यहाँ पर एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे और यहाँ पे होगा डोनर राउटिंग डॉट जे एस और हमारी जो अदर राउटिंग फाइल है हम उनका सेम कोड कॉपी करेंगे। इसे हम कॉपी करते हैं और हमारी डोनर राउटिंग में पेस्ट करेंगे और यहाँ पर हम केवल नाम बदलेंगे। तो यहाँ पर हमारे कंट्रोलर से नाम बदलाएगा, यहाँ पे हो जाएगा कंट्रोल हमारा डोनर कंट्रोलर और यहाँ पे भी हम कर देते हैं डोनर कंट्रोलर और यहाँ पे हम डोनर कंट्रोलर का इंस्टांस बना लेंगे और यहाँ पे डी स्मॉल कर देंगे एंड हम यहाँ पर हमारी मेथड को कॉल कर देंगे।
डोनर एंड इसे हम करते हैं सेव। तो ये हमारी पोस्ट एपीआई का राउट पूरा सेटअप हो चुका है जो हमारे डोनर कंट्रोलर के एट को पॉइंट कर रहा है। इसके बाद हमें हमारी इंडेक्स डॉट जेएस फाइल में जाना होगा और इस राउट जो हमारी राउटिंग फाइल है इसे यहाँ पर लोड करेंगे हम। राउटिंग फाइल लोड करने के बाद हम यहाँ पर देंगे हमारी राउटिंग फाइल का डोनर राउटिंग डॉट जेएस और इसे यहाँ पर हम पास करेंगे। साथ ही साथ हम इसे स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पर हम लिखते हैं ऐप डॉट यूज, देन यहाँ लिखेंगे स्लैश एपीआई, देन यहाँ पे हम देंगे कॉमा और इसे करते हैं पेस्ट एंड सेव करेंगे। सेव करने के बाद इसमें एरर आ रही है, तो हम देखते हैं एरर क्यों आ रही है। हमने डोनर कंट्रोलर जो था हमारा उसे एक्सपोर्ट नहीं किया है, तो हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट डोनर कंट्रोलर, इसे हम करते हैं सेव। सेव करने के बाद देखेंगे तो अभी भी हमारे पास एरर आ रही है, तो अनएक्सपेक्टेड एक्सपोर्ट आ रहा है। आ, क्या गलती करी हमने, एक्सपोर्ट क्यों दे रहा है ये, हम्म, इसका स्टेटमेंट हो सकता है कोई और हो। तो ये आ रहा है हमारी डोनर राउटिंग डॉट जे एस में, तो हम देखते हैं डोनर राउटिंग डॉट जे एस, तो ये हमारी donor routing dot J S. Okay, module dot export हम यहाँ पे यूज़ कर रहे थे हमारे इसमें, तो हम लिखेंगे मॉड्यूल, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स और यहाँ पे लिखेंगे हम डोनर कंट्रोलर एंड इसे करते हैं हम save. The A P I is not defined, तो हमें यहाँ पर जाना होगा भाई, और ये एपीआई नहीं है ये ऐप है, तो हम इसे ऐप कर देंगे एंड करेक्ट करते हैं। तो देखिए हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है। इसके बाद अगर हम इस एपीआई को चला के देखेंगे डोनर वाली, तो हमें एक पोस्ट एपीआई चेक करना है डोनर की, तो हम यहाँ पे डोनर की एक पोस्ट एपीआई चलाते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं डोनर एंड अगेन सबमिट करेंगे तो देखिए यहाँ पर आ रहा है status true and message success. अगर हम यहाँ पे कुछ चेंजेस कर देते हैं तो हमें वो चेंजेस भी रिसीव हो जाएंगे। हम यहाँ पे अगेन सबमिट करेंगे तो देखिए हमें यहाँ पे चेंजेस मिल रहे हैं, मतलब हमारी जो एपीआई का एंड पॉइंट है वो प्रॉपर बन चुका है। अब हमें इसका एक मॉडल बनाना है, तो इसके लिए हम जाएंगे मॉडल्स डॉट मॉडल्स फोल्डर के अंदर, यहाँ पे बनाएंगे हम एक डोनर डॉट जे एस नाम का एक मॉडल, और इसमें हम कॉन्टैक्ट का जो मॉडल है हमारा उसका डेटा हम कॉपी करेंगे एंड पेस्ट कर लेंगे, ओनली इसका नेम बदल देंगे डोनर, और इसका नाम भी हम रख देते हैं डोनर एंड यहाँ पर भी हम एक्सपोर्ट कर देंगे डोनर। इसके बाद हम चलते हैं हमारे फॉर्म पर, हमारे फॉर्म की फील्ड चेक कर लेते हैं। तो हमारे फॉर्म में नेम है हमारे पास, तो हम देख लेते हैं हम क्या क्या एंटर कराते हैं। यहाँ पे नेम है हमारे पास, देन सेकंड ईमेल है, मोबाइल नंबर है, ईमेल है, मोबाइल नंबर है, और यहाँ पे मैसेज की जगह हमें देना होगा ब्लड ग्रुप। तो हम इस ब्लड ग्रुप को यहाँ से कॉपी करते हैं, मैसेज से हम इसे कर देते हैं रिप्लेस और बी कर देते हैं स्मॉल, और इसका भी जो टाइप होगा वो भी हम रखेंगे।
स्ट्रिंग, और यहाँ पर भी सेम रहेगा। और यह कॉलन हम सिंगल कर देते हैं, इसे सेव कर देंगे और स्पेस दे देते हैं या स्पेस नहीं देते हैं। इसके बाद हम सेव कर दिया हमने। अब सेव करने के बाद अगर हम डेटाबेस में जाके देखें तो इसकी टेबल बनी या नहीं वो देखते हैं हम। तो देखिए अभी कोई टेबल नहीं आई है, क्योंकि टेबल इसलिए नहीं क्योंकि हमने इसे कंट्रोल पे लोड नहीं किया है। यहाँ पर हम इसे लोड कराएंगे const donor equals to require, और यहाँ हम इसे मॉडल से रिक्वायर करेंगे डोनर। एंड इसके बाद हमें इंसर्ट ऑपरेशन परफॉर्म करना है। जिस तरीके से हमने कॉन्टैक्ट में इंसर्ट ऑपरेशन परफॉर्म किया था सेम करेंगे। तो हम इसे कॉपी करेंगे यहाँ से इस स्टेटमेंट को, एंड यहाँ पर हम करते हैं इसे पेस्ट। एंड यहाँ पर हमें लिखना होगा असिंक, यहाँ लिखेंगे हम असिंक, एंड उसके बाद यहाँ पे लिख देंगे न्यू डोनर, और यहाँ पे हम क्रिएट ऑपरेशन चलाएंगे और जो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी के अंदर होगा वो हम इंसर्ट कर देंगे। एंड इसे हम करते हैं सेव। सेव करने के बाद अगेन हम आते हैं हमारे डेटाबेस पर, तो हम देखते हैं हमारे पास टेबल आ चुकी होगी। तो देखिए डोनर्स नेम की टेबल आ चुकी है हमारे पास, जो अभी एम्प्टी है। अब हम इसमें डेटा इंसर्ट करेंगे, तो इसमें हम एपीआई कॉल करते हैं, इसमें नेम, ईमेल, मोबाइल नंबर होगा। देन यहाँ लास्ट में जो होगा वो ब्लड ग्रुप होगा, तो हम ब्लड ग्रुप की चेंज कर देते हैं जो हमारे स्कीमा में है उसके अकॉर्डिंग। तो हम चलते हैं हमारे स्कीमा में, ये हमारे ब्लड ग्रुप की की है, एंड यहाँ पे हम लिख देते हैं blood group B positive, and again send करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एरर आ चुकी है, तो हम देखते हैं तो हमारे जो backend है वहाँ पर एरर थी। तो हम अगेन देखते हैं क्यों एरर आ चुकी है हमारे backend पे। तो यहाँ आ चुका है कि contact is not define. Contact is not define हमारा जो आ रहा है वो कहाँ पर आ रहा है, हमारी जो फाइल है हमें अगेन हमारे जो मॉडल हमने बनाया था उस मॉडल में आ सकता है ये डोनर। ओके, हमारे कंट्रोलर पर है ये। हमें यहाँ पर जो हमारा डोनर कंट्रोलर है यहाँ पर हमें डोनर से इसे लिंक करना था, तो हम इसे कर देते हैं एंड सेव करते हैं। सेव करने अगेन देखते हैं एरर ख़त्म हुई या नहीं। तो देखिए एरर हमारी ख़त्म हो चुकी है। एंड अब हम अगर ट्राई करें तो देखिए हमारी एंट्री हो चुकी है डेटाबेस में। अगर डेटाबेस की टेबल को हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारी एंट्री आ चुकी है। यहाँ पर हम अगेन एंट्री करते हैं टेस्ट, और यहाँ पर हम ईमेल देते हैं test at the Gmail dot com. Then यहाँ पर लिख देते हैं A B negative and send कर देंगे। तो देखिए status to message success and अगर हम डेटाबेस में आके देखेंगे तो देखिए यहाँ पर भी एंट्री हो चुकी है। तो फ्रेंड्स ये हमारी डोनर की भी एपीआई बन चुकी है। तो फ्रेंड्स हमारी सभी एपीआई यहाँ पर रेडी हो चुकी है, जिसमें हमने हमारी सर्विस सेक्शन के लिए एपीआई बना ली है, हमारे बिकम अ डोनर सेक्शन के लिए एपीआई बना ली है, साथ ही साथ हमने आवर टीम सेक्शन के लिए एपीआई बनाई है। अबाउट के लिए हमने एपीआई शायद नहीं बनाई है, हम देख लेते हैं, हमने अबाउट के लिए एपीआई नहीं बनाई है तो हम अबाउट की एपीआई बनाएंगे। देन हमारे पास कॉन्टैक्ट की एपीआई भी हम बना चुके हैं। तो फ्रेंड्स हम बेसिक सारी एपीआई बना चुके हैं। अब हम हमारे नेक्स्ट फेज में इन एपीआई का इंटीग्रेशन स्टार्ट करेंगे, जिससे हम हमारे जो frontend होगा उससे कनेक्ट करेंगे हमारे backend को, और हमारी जो एपीआई है उनको frontend से हम कॉल करेंगे। और जब हम इस फॉर्म को फिल करेंगे और जब सबमिट करेंगे तो हमारी टेबल में एंट्री होगी, और जो टेबल में एंट्री है हमारी, जैसे आवर टीम्स की हमारी टेबल में एंट्री है तो आवर टीम्स को हम हमारी backend से फेच करेंगे और frontend पे डिस्प्ले कराएंगे। तो फ्रेंड्स अभी के इस tutorial में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक एंड share करें और हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे और भी डिफरेंट टाइप के प्रोजेक्ट रोल देखना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट के प्रोजेक्ट सेक्शन विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजी के डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट मिल जाएंगे जिन्हें आप यहाँ से देख सकते हैं। और साथ साथ अगर आप एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट है तो आप मेरी वेबसाइट के इंजीनियरिंग tutorial सेक्शन विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के सभी टॉपिक के tutorial हिंदी में मिल जाएंगे जिन्हें आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद लाइक एंड share करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you for watching.